नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सतीश और आपका बहुत बहुत स्वागत है एक और नए वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप फायरबोल्ट के स्मार्ट वॉच का टाइम और डेट कैसे सही कर सकते हैं और स्मार्ट वॉच को फोन के साथ कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। बिना कनेक्ट किए फ्रेंड्स इसकी टाइम और डेट आप सही नहीं कर पाएंगे यहाँ पे। और स्मार्ट वॉच में भी आपको कोई सेटिंग ऐसी नहीं मिलती जिससे आप यहाँ पे टाइम और डेट को सही कर पाएं। तो इसका टाइम और डेट सही करने के लिए फ्रेंड्स हमको ऐप से कनेक्ट करना पड़ेगा। तो ऐप download करने का जो क्यू आर कोड है फ्रेंड्स आपको स्मार्ट वॉच में मिल जाता है। सेटिंग पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको अबाउट पे क्लिक करना है। अबाउट पे आपको ऐप download का यहाँ पे क्यू आर कोड मिल जाएगा। तो यहाँ से इसको स्कैन करके आसानी से आप ऐप को download कर सकते हैं या फिर आप प्ले स्टोर से भी ऐप को download कर सकते हैं। आपको जो ऐप download करना है उसका नाम है dafit app, ठीक है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कौन सा ऐप है और आपको कनेक्ट करके भी बताता हूँ। तो सर्च बार में यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है dafit। जैसे ही आप dafit यहाँ पे सर्च कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए dafit करके ऐप आ गया है। फोर पॉइंट थ्री की रेटिंग है इसकी और मैंने इसको पहले से download करके रखा है ताकि वीडियो बनाने में आसानी हो। यही ऐप है जिससे ये स्मार्ट वॉच कनेक्ट होता है। जैसे ही कनेक्ट होगा फ्रेंड्स यहाँ पे देखिएगा टाइम अपने आप इसकी सही हो जाएगी। अभी फ्रेंड्स मैं आपको दिखाऊं तो देखिए यहाँ पे दस बज रहा है, दस बज के पांच मिनट हो रहा है और यहाँ पे फोन में तीन बज के दस मिनट हो रहा है, आप देख सकते हैं। जैसे ही कनेक्ट होगा फ्रेंड्स इसकी टाइम अपने आप सही हो जाएगी। तो चलिए कनेक्ट करते हैं इसको। यहाँ पे ओपन पे क्लिक करेंगे तो ऐप जो है ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको छोटा सा प्रोफाइल सेटअप करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको जेंडर सेलेक्ट करना पड़ेगा, डेट ऑफ बर्थ, हाइट और वेट अपने हिसाब से आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे सब कुछ आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे आप चेंज भी कर सकते हैं क्लिक करके, यहाँ पे अपना जो चेंज करना चाहें आप कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे डन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बोल रहा है नोटिफिकेशन को अलाउ करने के लिए, तो आप चाहें तो अलाउ कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। हम इसको यहाँ से don't allow कर देते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आपकी टुडे एक्टिविटी सब कुछ शो करेगी कि अपने स्टेप्स कितने चले हैं, स्लीप मॉनिटरिंग आपका यहाँ पे शो करेगा, आपका वेट के हिसाब से यहाँ पे सब कुछ शो करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ऐड ए डिवाइस लिख के आ रहा है, तो जब आपका डिवाइस कनेक्ट रहेगा तभी यहाँ पे ये सब कुछ शो करेगा। यहाँ पे अगर आप क्लिक करते हैं फ्रेंड्स तो यहाँ पे आपको एक्सरसाइजेस के बारे में बताया गया है, आप यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं। मेडिटेशन के बारे में आपको बताया गया है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप अपने स्मार्ट वॉच को कनेक्ट कर पाएंगे और उसके सारे फीचर्स को यूज कर पाएंगे। फ्रेंड्स इन सारे फीचर्स के ऊपर मैं एक डिटेल में वीडियो बना चुका हूँ। उस वीडियो में सब कुछ स्टेप बाय स्टेप एक एक फीचर मैंने बताया है कि क्या क्या फीचर्स आपको इसमें मिलते हैं और उसको आप कैसे यूज कर सकते हैं। तो उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, तो आप जाके देख सकते हैं और अच्छी तरह से इस स्मार्ट वॉच को आप यूज कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपका प्रोफाइल दिख जाएगा, गोल्स आपका दिख जाएगा, स्टेप का गोल। उसके बाद यहाँ पे गूगल फिट से इसको कनेक्ट कर सकते हैं और अबाउट देख सकते हैं, ठीक है। तो हमको यहाँ पे क्लिक करना है कनेक्ट करने के लिए। उसके बाद यहाँ पे ऐड ए डिवाइस पे सिंपली क्लिक कर लेना है।
क्लिक करने के बाद यहाँ पे लोकेशन का जो परमिशन है आपको दे देना है। उसके बाद नियर बाई डिवाइस को भी आपको अलाउ करना पड़ेगा, तो अलाउ कर देते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स बोल रहा है कि आप ब्लूटूथ को अलाउ कर दीजिए, ऑन कर दीजिए, तो यहाँ से ब्लूटूथ को भी हम ऑन कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स हमने लोकेशन का परमिशन तो दे दिया, लेकिन लोकेशन को ऑन नहीं किया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए इनेबल करने का ऑप्शन आ रहा है, तो सिंपली हम इसको इनेबल करेंगे। यहाँ से इनेबल पर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे लोकेशन को ऑन कर देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, लोकेशन को ऑन करके आपको बैक चले जाना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे फिर से आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो देखिए हमारा जो स्मार्ट वॉच है यहाँ पे सर्च में आ गया है। ये फायरबोल्ट का हमारा स्मार्ट वॉच है, तो यहाँ पे लिख के आ रहा है fire boltt B S W zero five three. ठीक है, तो सिंपली हमको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते हैं फ्रेंड्स आपको यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा और पीछे हमारा स्मार्ट वॉच कनेक्ट भी हो रहा होगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कनेक्ट हो गया, पंद्रह तीन लिख के आ गया, यानी कि हमारी जो टाइम है वो सही हो गई है। यहाँ पे देखिए तीन बज के तेरह मिनट हो गया, तो टाइम फॉर्मेट भी यहाँ पे सिलेक्ट हो गया है हमारा। बारह हॉर्स में ये स्मार्ट वॉच अभी शो कर रहा है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे बोल रहा है कि आप ब्लूटूथ को पेयर कर लीजिए। ये फ्रेंड्स ब्लूटूथ कॉलिंग वाली स्मार्ट वॉच है, तो दो तरीके से आपके फोन के साथ कनेक्ट होती है, डायरेक्टली भी कनेक्ट होती है और ऐप से भी कनेक्ट होती है। तो ऐप से तो हमारी कनेक्ट हो गई, time setting हो गया। अब यहाँ पे डायरेक्टली कनेक्ट करने के लिए इसको पेयर कर लेंगे, तो यहाँ पे कॉलिंग फीचर को भी हम आसानी से यूज कर पाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे क्या बोल रहा है फ्रेंड्स कि आप यहाँ पे इंश्योर कर लीजिए कि आप कोई एंटीवायरस तो यूज नहीं कर रहे हैं अपने फोन में। अगर आप एंटीवायरस यूज कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती है, कॉल रिसीव में प्रॉब्लम आ सकती है, ब्लूटूथ बार बार डिस्कनेक्ट हो सकता है और यहाँ पे कुछ जो फीचर है आप इसको यूज नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे कोई एप्लीकेशन है एंटीवायरस का, तो यहाँ पे गो टू सेट पे क्लिक करके और जाके देख सकते हैं उसको कि कैसे आपको उस एप्लीकेशन को यहाँ से रिमूव करना है, उसका परमिशन रिमूव करना है। हालांकि मैं आपको बताऊंगा कि फ्रेंड्स आप यहाँ पे एंटीवायरस अगर यूज कर रहे हैं तो उसको डिलीट कर दीजिए अपने फ़ोन से, ठीक है, आपको उससे कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो हमारे फ़ोन में कोई एंटीवायरस नहीं है, तो हम यहाँ पे सिंपली डन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पे बोल रहा है कि आप एक बार और चेक कर लीजिए। चेक कर लिए हैं तो आप यहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हैं, तो हम यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करते हैं फ्रेंड्स, देखिए हमारा स्मार्ट वॉच कनेक्ट तो पहले ही हो गया था, यहाँ पे शो कर रहा है कि कनेक्टेड हो गया है, इकतीस परसेंट चार्ज है। यहाँ से आप वॉलपेपर को चेंज कर पाएंगे यहाँ पे क्लिक करके, जिस पे आप क्लिक करेंगे वही वॉलपेपर यहाँ पे शो करेगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ से आप अपना फोटो भी लगा सकते हैं और भी बहुत सारे फीचर्स जो हैं आप यूज कर सकते हैं। तो सारे फीचर्स के बारे में मैंने बता दिया है, आप जाके वीडियो को देख लीजिए, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां पे सारे फीचर्स आपको मैंने समझाए हैं। तो उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपकी स्मार्ट वॉच की टाइम और डेट दोनों ही सही हो गई होगी। इसके बाद भी फ्रेंड्स आपको कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो आप मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।